सशी काल जी सार्यानू most welcome to your own channel राइट ओन चेप्टर नंबर 6 अपना चाल रहा है विच इस अपना चाल रहा है जिदे विच आपके डिस्कस कार दियां अप्लिकेशन ओफ डेरिवेटिव दे कोस्चन्स नो डिस्कस कार दियां 106 कोस्चन अपने हो चुके ने तेहों आज सारे ने जूर जान साडेना सारा कुछ अवेलेबल मिलेगा ग्रुप थियूरी अपना थियूरी दे विच बस ग्यारा चिप्टर रहन दिया बखी सारा सलेबस तो हाड नू इस चैनल दे उपर अप्लोड मिलूगा एटू जैड तो हाड थे सारा कम हो जाना है ठीक है तुस हाड़ा कोश्चन नंबो 107 तो जाहे ही क्लास रिकोड़र है अबर तुसी पूरी कोशिश करनी है कि तुसी सब तो पहला अपने कोश्चन दा आंसर खुद स्वालव करोंगे उस तो बार ही तुसी देखोंगे कि तो हाड़ा जड़ा आंसर है वो सही है यह गलत है तो चलो आज आपां टॉपिक 3 है जड़ा हो कंप्लेट करदा हमांगे ठीक है ते टेंजेंट एक्स इकोल्स तु सी तु दे कर्व मैंनो कर्व दित्ती हुई है कर्व केड़ी दित्ती हुई है y is equal to x cube minus 5x square and minus 3x हुन अगर है कर्व है ते दे मैंनो के टेंजेंट दित्ती हुई है ट दो पॉइंटस नो मिलके बन दिये एना दो पॉइंटस नो मिलके बनी हो एक लाइन है और पहले रहे तह आपा ने जड़ी c धी वेल्यू है वो फाइंड आउड करनी है कि की होईगी एक चीज़़ा दे पुछ बड़ी ही क्लियर है कि येड़ी एक्स इकोल्स तो सी है उक ह हो रही है इसनोऄख कर कि जा रही है । अबह राइक हो र्य पर हो आपको की करांगे क्योंकि दो the reactions ॓ फीकल 2 उस्च फीर होन 2 स्ब्सट शोसे बाइब और से कोबने कौश्चनु इस व कोड़ी न इस डो जा स्ब्सक्राइब मुठF, reject और एदी स्लोप कर दांगे तो दोना नों राख दांगे जी इकोल और अथा पने कोल वैलिव आ जानी है सिंपल सोटर चलो जी तहुन एदी स्लोप के में निकल लेगे रहा है डेरिवेटिव कर दो स्लोप आ जानी है डेरिवेटिव किनना आए है 3x square minus 10x and minus 3 दिस इस स्लोप किदी कर दी और एदी स्लोप कर लेने है केड़े केड़े पॉइंट्स तो मिलके बनी है 1 and minus 7 3 and minus 27 दो पॉइंट्स तो मिलके बनी होई जड़ी कर दी कर दी है और कि में सॉलप हों दी है x2 minus x1 divided by y2 minus y1 बस फिर y2 minus y1 divided by x2 minus x1 किनना आगया 10 तो इनना दोना नो इकल राख देने है 3x square minus 10x and minus 3 which is equals to 10 तो होने कुछ नहीं करना options नो चको होने अग्ये तुसी ये question कि में करोंगे by option करोंगे options नो चको ते put करके देखो केड़ी x दी value जड़ी है वो satisfy का रही है क्योंकि तो उसे find out वी तो की करनी है कि तरेके ना लक्स्ती value ही तो करनी है ठीक है c option आप पुट करके देख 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 क्यों सैटिस्फाइग का रही है तो obviously तो hardy c option properly satisfy करेगी मतलब तो hard answer किया option c चेक करके देख सकते हो कोई नहीं करेगी only c option satisfy करेगी right अगे चाल देया question no.108 देऊपर this is your question no.108 इस question देख की पुझा होया है If the tangent sorry if the curve curve मेंनो के देख हुई है x cube plus ax minus b this is the equation of the curve जेड़ी curve है उतों इस point देख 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 1-5 point देख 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 है और यह जड़ी टेंजेंट है that is perpendicular 2 हुने है किसे अनादर लाइन दे किया परपेंडिकूलर हो लाइन दे कुछन मेनु की दिती हुई है यह वली दिती हुई है ठीक है दे करदांगे that is m2 और दोना दी मल्टिप्लाई इन्हों माइनस वान दे को रख दांगे simple दो रीजन भी हाइं दोनों आपस दे रिचकी ने परपेंडिकूलर लगने हना तो छलो फिर कर लें देखो कर्व मेनु की दिती हुई है एक्स क्यूब माइनस एक्स माइनस बी मैं चेक कर लानी है कोते को मिस्टेक ता नहीं है हाँ जी प्लस एक्स हाऊगा ठीक है और उस तो बार मेनु की दित्ता होया होने दी आप पहला स्लोप काड़ लेने है डी वाई ओवर दी एक्स किन्नी आएगी 3 एक्स स्क्यार प्लस चलो हुण एही मेननी की चीस नूत आंदे विच रखना है मेननो एक पॉइंट वी दित्ता होया है उस पॉइंट दे उपर आपने चेक करनी है पॉइंट कीना दित्ता होया है 1 &-5 उस पॉइंट दे कोडिंग मेरी जरी स्लोप है वो किन्नी आगी 3 प्लस ए ता पहली है पहली स्लोप आगे फुम आपा दूसरी स्लोप काड़ लेने हैं दूसरी स्लोप मेननो कीन्नी दित्ती हुई है बापस जाने है एक स माइनस वाई-4 यह मेल्कुल हो लाईन है जो इस ते परपेंडिकुल रहता है इस ते एकॉरिंग मेलकुल एंदी स्लोप की होईगी कोफिशेंट ओफ y तह मतलब मिल्कुल सेकेंड स्लोप किन नहीं आगी वान आगी हुन दोना स्लोप सी मल्टिप्लाई M1 ते M2 यह मिल्कुल किस दीकोल है माइनस 1 दीकोल है मतलब 3 प्लस A and 1 दाट इस इकोल स्टू माइनस 1 तो वेरी क्लियर मेंकोल A दी वैल्यू किन नहीं आगी माइनस 4 आगी जो दो मेंकोल A दी वैल्यू 4 आगी हुन तुसी कहोंगे कि मैं थोड़ाचा लैंधी चला गया बटाई मेंदा कुछ नहीं तो अडिकोल Y किन आगया X3-4X the reason मेंकोल हले भी B दी वैल्यू नहीं आगी ता मैं B दी वैल्यू फाइंड कर सकते हैं बिल्कुल कर सकते हैं कि में फाइंड कर सकते हैं देखो पॉइंट देता हुएं पॉइंट पुट करके आप एदे विच फाइंड आट कर लेने हैं सो माइनस 5 दैट इस इकोल्स टू 1 माइनस 4 माइनस B ता माइनस 5 प्लस 3 इस इकोल्स टू माइनस B और कार कराके मेरे कोल B दी वैल्यू किन आ चुन दिये मतला मेरे कोल एथी किन आ गया माइनस 2 आ गया हुण कुछ नहीं तो हाड़ कुल कर्व दे EQUIशन लेंध यहां तो हाड़ कुल कर्व दी EQUIशन है नीशी है हुण तुससी 2 शुट नहीं ज़कोल्स पुट करो ते दिखो केडियो अप्शिन प्रॉपनली सैटिस्फ़ाई क माइनस तू माइनस तू देकुल हुंदा है मतलब बी ऑप्शन हे दिविछ सेटिस्फाई है सो राइट आंसर इस ऑप्शन बी ठीक है अगे चाल देहां कोश्चन नमबर वन जीरो नाइन दे उपर इस कोश्चlynnज ता हानू की पुछे होया है is questions ता हानू पुछे होया the points at which the tangent cant territorial point star कोई भी मादलो मेरकरव और कोवा मैंने इस दी कीcketली tangent काडली हूँ यह के दिए जड़ी स्लोप हाओ मैं माल लानी है M1 है ठीक है तो कहने ओकी होगी इस दे पर्पेंडिकुलर होगी किस दे प्रपेंडिकुलर होगी x प्लस 3y प्लस 2 दे बड़ा ही क्लियर है that is equal to 0 ताहुं दसु जी अगर दोनों आपपस परपेंडिकुलर ने ओर दी स्लोप M2 है तापा केड़ा मैथर लगा के चलांगे दोनों स्लोप दी मल्टिप्लाई विच इकोल्स टू माइनस वान एमा राइट और रॉंग पर एनुए ने लेंधी मैथर नाल करन दे जरूरत नहीं हैगी क्योंकि ओजेडी टेंजेंट है ओबिसली ओकर्व दे नाल टच होके ही जाएगी ता मतलब जेड़े पॉयंट्स होनगे और डिफिनेटली अपनी करव दे विच शैटिस्वाइ करनगे लेरी क्लियर ताट चलो हुँँँँचे पॉयंच ने आपटि चेक कर लेन्या के केड़े पॉयंट्स अपनी कर्व दे विच सैटिस्वाइग कर देन 256 प्लस 5 तो वेरी क्लियर कि यह नहीं सेटिस्फाई करदा तो दिनाल ए ते सी ऑप्षिन सिद्धा ही कैंसल हो जान दियाने कि दोनों ही ऑप्षिन सही नहीं है क्योंकि दोना दे वेचे जेड़ा पॉइंट है वो सेम है हुन देखो एदे वेचे मैं एनु चेक करके टाइम वेस नहीं करूंगी 16 क्योंकि दोना दा पॉइंट सेम है मैं 14 जा माइनस 14 दी गाल गार लाने है ठीका फिर आपन अपना अंसर मिल जोगा तो हुन जड़ा 14 पॉइंट आप उसनु चेक करके देख लेने है कि मेरी कर्व द कि दोनों पॉइंट से 110 परचंट तो हड़ी कर्व दे विचे सैटिस्फाई करंगे तो हुवला मैथर लगा कि भी तो हड़ा कोशन स्वाल हो जुगा देट वाज लेंथी बट आपा एक काल्कुलेशन जेडिया हो जल्दी कर सकते हैं राइट चलो अगे चाल देया है कोश एकस क्यों प्लस थ्री एकस एद उपर वला पॉइंट फाइंट करने हैं और मैंने को गाल दसो इन्हों जारा स्वाल अप करने जुरूरत है आगे स्टेट्मेंट पढ़ां दे तो लोडी नहीं हैगी दू रीजन बिहाइंड क्योंकि आपा उनकी क्या है ओ जेड़ा पॉइंट आइना दे विच्छो सेटिस्वाई कर दे तो अप्शन एनू चेक कर लानेया पहलां आप्शन ए मेनू की दित्ती हुई है देट इस रूट सेवन बाय थ्री जो की एकस्टी वेल्यू है सिस्टीन बाय थ्री आंड रूट सेवन बाय थ्री हो सकते हैं जस्ट बि पुट कितती है तो मेर्कूल की न आ गया सेवन बाय थ्री दा क्यूब एंट थ्री शर्छी वेल्यवाग थ्री एक सेवन बाय थ्री विचु में कूमन काड़ लहे निकां अंधर मेर्कॉल की रह Compet तहां वेरी क्लियर मिल्कुल की हो रहे है 7 by 3 multiply देविच किन्न आ गया 9 9 and 7 16 बिल्कुल 16 by 3 तहां मिल्कुल मेरे ख्याल देविच यह जड़ी option है तो हाड एकुल यह प्रोपली satisfy करी जान दिया हाना इज विस्तों कोई पहले यह option अपना satisfy कर गया अगर पहले यह option अपना satisfy कर ग yes no किते कोई डाउट होभी तब पुछी हो अगे चल देया अगले question नो discuss कर देया इसी का question 1 1 0 तह यह है का question triple 1 मतलब 111 हां जी इस question दा अंसर दसो होन फटा फट की होन वाल है the equation of the tangent to the curve कैंदे उस equation जड़ी पहला तहीं मैंनु के curve दित्ती होई है एक curve है और इसों की जारी है के tangent जारी है ठीक है जी इस tangent equation मैंनु की दित्ती होई है y is equals to 4 x minus 5 दित्ती होई है केड़े point देउपर दित्ती होई है पॉइंट है two three point curve देउपर है ता मैं इस दे विच कुछ नि करांगी two three point put कर दांगी two three point put करांगे ता किन आजेगा nine is equals to four a plus b ता कुछ निया हुन जाओ तुसी बाइ option ते बाइ option जाके चेक करो केडिया ए और बी दिया वेल्यूस ने जिडिया वो तो हड़िया सेटीस्पाइब कर रहे या ने ठीक है ता सब्सक्राइब फर्स्ट आप्शन चाक लो three and minus five so nine is equals to four a दि वेल्यू three है और b दि वेल्यू minus five है और बड़ा ही clearly मैंनो पता लाग रहे है कि बारा दे विच्छो पांच माइनस करके nine ता नहीं आंदा ता मतलब a option ता wrong है और उस तो बार देखो b option नो चेक करके देखो minus five है मतलब answer में को seven ही आऊगा बट एथे मेरकोल किना four a दी वेल्यू की नहीं है six और b दी वेल्यू की नहीं है five so twenty four देखो five minus करांगे that is also not right answer c option जा d option देखो को एक value होगी आपा d नू लेके चाल देया क्योंकि minus है ता हूँ सक्दा आपाणू थोड़ा छेती answer मिलजी so nine is equals to four six minus fifteen क्योंकि plus दे रहांगे ता obviously answer नहीं आँगा ते probably कोशिश करे करो by option दी half question solve up करके वी जे अगे तुसे देख रहे हो by option हो रहा है then do that okay अगे चलो जी question number one one two दे उपर 112 number question the equation of the normal can they a है तो हानू curve दित्ती होई है और इस curve तो तुसी equation of the normal कड़नी है के दे उपर पी थीटा दियो परता है न चारान दे विच्चों केड़ी एक answer जेड़े है गया ओ तो हाड़े वस्ते सई बठूगा होण एनों जेकर तुसी as a trick के याद रखने well and good है जे नहीं याद रखना ताहां भी कोई problem नहीं देखो यथे अपा x value की लेके चलांगे r cos theta we all know that and y value की लेके चलांगे r sin theta x value r cos theta y value r sin theta slope कर दांगे तो slope दे विच्च अपनों पता है क्यों लटाके minus लगा की is equals to 0 आ जुगा वैसे इस question मैं suggestion करूंगी वैसे हूँ जुगा रामनाल कोई एमिदी गाल नहीं है but मैं suggestion करूंगी as a direct result तुसी याद रखो किक circle दी normal equation polar form दे विच्च केड़ी हुं दी है that is x sin theta minus y cos theta is equals to 0 बहुत सारे साथ ही इसनों एद्दा ही याद राख देने और नहीं भी रखना याद no problem तो hardcore x दी value हेगी या y दी value हेगी है you can easily found the slope and उस तो बार slope नो find out करके 1 by लगाके तो hardcore equation भी आ जाएगी right right or wrong clear है चलो अग्गे जाल दे हां question 113 दे उपर 113 नंबर question दे उपर हांजी इस question दे विच आपनों की पुछिया हुया है केंदे the intersection of the angles हूं तो हानों दो curves जितिया हुँ याने xy is equals to a square and x square minus y square is equals to a square दो curves जितिया हुँ याने तो दोनों curves केंदे आपस दे विच केड़े एंगल दी उपर intersect कर दियाने and as I told you कि जे तहानों options दे विच किते वी 90 डिगरी नजर आ रहे है ता अपने comfort दे लिए अपने satisfaction दे लिए एक बारी स्लोप दी multiply चेक कर लो कि most probably आमें अखा बंद करके नहीं लगाना most probably 90 डिगरी आंसर हुं दया और most probably आपाउनों पता के जातर चांस एदे ने ता आपा खबंद करके नहीं लगा सब्सक्राइब एक नमबर दा स्वाल है तो अथे अपा चेक कर सकते हैं फटाफ़ट स्लोप कार्ड के कर लो एम टू कर लो तो दोना दी multiply करके रिखो कियो माइनस वन दी इक्वल अन्दी है इफ येस देन कर दो ठीक है तो अगर आपा गाल करिये तो मेरेको लिए दी वैल्यू की आगी अगि एस स्लोप मतलब इसदा डेरिवेटिव किना आएगा इस कियर माइनस वन अवर एक्स स्क्यर सो माइनस एसक्यर ओवर एक्सस्क्यर मेरेको लिए इसदा फरस्ट स्लोप आ गया ठीक है अधर चले जाने है मेलकोल y² दी वैल्यू किन्नी आगी मेलको y² दी वैल्यू किन्नी आगी that is a² sorry x²-a² और जो तो मैं अधर डेरिवेटिव कर दिया 2y dy over dx that is equal to 2x मतलब मेलकोल डेरिवेटिव किन्ना आगया x by y ठीक है हुन देखो तो हाड़ी कोल xy by आया है ता इसनों तुसी पुट्ट भी कार साकते हो वाइदी वैल्यू अपने को रूड़ दे विच आजगी हाना ओके मुन लाग देविच वैल्यू इसनों फाइंड करना ही पहना option नहीं होर कोई जा फिर मेरे तो कोई नहीं कोई प्रॉब्लम होई है पहला मेरी गलती सीगी पहला आपकी करगे माइनस y ओवर x बिल्कुल ते उदर की आया सी सेकेंड स्लोप की आया इसी सेकेंड स्लोप की आया इसे अपने कोल हुनी हुनी काटे के हटे सी अपा बता ही ख्लियल नज़र आ रहे हैं के जो दोना दी मल्टीप्लाई को नहीं तो मेरी तोángे माइनस वन मतलब सिंपल क्लियर मेरी गश्रा किन Арय और पाईवाइ टू क्योंकि 17aksi से मैरा कोल किस डिकोली 15 प्लाइच आगे 3D इक्वणा आया है और पहला खुद सोल अलफ करें करो कोश्चन हूं जिव मैं था हूं दस्या हुआ है फिर अग्य जाके आंसर चेक करें करो हना देखो जी इस कोश्चन दे विच की बुच्या हुए है P point of the contact of the tangent from the origin on to the curve अन्यकुल की है P मेर कोल point of contact है अन्य बेच कुछ दस्थन दी लोड है गी है मैंने इस question द answer दोसो कुछ दस्तंदी लोड हैगी है मैंने को curve दिती हुई है curve तो कोई tangent जा रही है और P मेरकुल की है point of contact है ठीक है और उस तो बार मैंने की दितता हुए अच्छा curve की दिती हुई है y is equals to log e x दिती हुई है the length of the perpendicular draw from the reason to the normal ताहुने थी मैंने की दसनी है length of the perpendicular दसनी है के जेड़ी अगर आपा P point तो reason तो sorry जोड़ी tangent दे उपर आपा length कड़ांगी हो किन नहीं होएगी okay ताहिनों आपानू प्रॉपर solve करना पहने है ताहिन पहला आपनू equation of normal कड़नी पहनी equation of tangent कड़नी पहनी है फिर point कड़ना पहने ठीक है तो बाद आपनू length कड़नी पहनी है चलो कोई गाल नी इसनों आपा कार दिया है थोड़ा दा लेंधी है question बट आपा इसनों easily solve कर सकते हैं दिखो आपना one one four question इस question जापनू की दितता हो है आपनू कर्फ दित्ती हुए और कर्फ के डित्ती हुए है लोग x दित्ती हुए है एक यह और क्योंकि अपरी कर्फ दित्ती हुए है तेना नहीं कि है कि एक point of contact है और पॉंट मेनु पता नियों कोई पॉंट है जस्ती उपरे तेंजंट भान रिया राइट और रोंग तो पहला तपा किट की कर्ड लेनी ढरी जरूरी राइटा हमें कियो कि टेंजेंट कर बॉन्हें पॉंट अफ कॉंट और वकूंट कोंट अफ कॉंट सलोप दित ती हुई है तो एक्वेशन ऑफ टेंज माइनस एक्स वन हुन एन ने केहा कि जड़ी टेंजेंट है कि दे विच्छो है और इजन दे विच्छो अच्छी खासी पास हो जान दी है ताइट मेंस मेरकोल किन आ गया माइनस बिटा इस इकोल स्टू वन बाइ ओबिसली अधिया अल्फा पॉइंट पुट करांगे और एक्स माइनस एक्स दी वैल्यू जीरो है और अल्फा ता कुल मिलाके मेरकोल जड़ी बिटा दी वैल्यू है और किन्नी आ जान दी है मतलब प बिटा दी वैल्यू के निया वन मतलब one is equal to लोग अल्फा लोग कदो हुंदै ओ यह जदो लोग E हुंदै तो लोग E is equal to log alphah मतलब alphah दी वैल्यू के निया जान दी है यह तो जेड़ा पॉइंट एननने क्या हुय है और पॉइंट फोइंट कोई हो नी हैगा हूँच पहलिघ आपको पहुआंट पनो पता लागे है की केरेंट मैंहाभं मिल गया मिनू पॉइंट मिल गया और ये सिन ने पहल सिन नोर्मल केइंट्न हुँ न्यक्ट अन्यक्त है ये सी नोर्म頭 में को टिंधे, वाई-इक्सुन रीकुड कई है पाइंट दी उपर आपनी slope काड ली ता कुछ नी equation of normal काड लूजी equation of normal मेरे कोल किन्नी होएगी equation of normal होएगी y minus y1 is equal to slope x minus x1 ता slope में ने जो तो कड़ी y minus y1 y minus y1 is equal to minus ex plus e square ता मेरे कोल equation की आगी ex plus y minus e square plus 1 is equal to 0 so this is the equation अपने की कड़नी है length कड़नी है अपना main purpose की इसी length of the perpendicular अपने फाइंड करना सी कि तो reason तो ता पाओ कि में कर दे हुनने है we all know that उपर आप कर देने है point put ठीक है जी उपर point put कर दे है और more दे विछ हुन दे ता अगर के minus नहीं plus ही रहेगा और divide कर दे हुनने आप कि दे null coefficient of x square ते coefficient of y square ता किन्ना बन गया e square plus 1 divide by root देविच e square plus 1 solve off करांगे ता answer आगया root e square plus 1 ठीक है so which option is right here a b c d ता very clear option a right है ठीक है थोड असा lengthy question you can if you want you can skip it also but आपा इसनों इक वरी cover up कर लिया को बहुत सारे points से दे विच cover होगे ता जोदो तो हानू point of contact नहीं पता भी केड़ा आपने लेट कर लिया which is alpha beta ठीक है और main equation के जित्ती हुई सी y is equal to log x and y is equal to log x तो slope कर नहीं तबन दी है slope मैंने काड ली ठीक है जी slope मेरकोल किन्यागी 1 by x से तुसी point पुट करके 1 by alpha भी कह सकते हो ठीक है तब मेरकोल equation of tangent की हो जान दी है y minus y1 slope x minus x1 ता हुन जोदो मैंने पता है के hडी है और के दे विचो पास कर दिया और reason दे विचो पास कर दिया तो एथो बड़ा clearly मेरकोल कीदी value आजान दी है चलो, skip कर सकते हो, जादा टैंशन जा बढ़न आ लेए लेंथी है, यह ना लेंथी नहीं आंदा, ठीक है, तो आप अपा तांक आ रहे हैं, चलो, question आ गया, तो आपा कर लिया, अगली question देखो जी, हुझे, यह लेंथी निकले, तो आपाइ, अपाइ, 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 अप the curve, the curve में नुके दित्ती हुई है, this one, 4x power 5 and 5y power 4, the ratio of the cube of the subtangent, add the, this is also a very lengthy question, ratio of the cube of the subtangent, हुझे, पहला मैं धी, subtangent कड़ांगी, ठीक है, subtangent कड़ां तो बार मैं धी, subnormal कड़ांगी, देखो, तो हनु सारा को चांद है, तो हनु subtangent कड़ांगी, अपाइ, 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 नहीं कर दे, देखो, तो हनु subtangent कड़ांगी है, हाँ जी, इनने की किया है, ratio कड़ांगी है, cube of the subtangent, पहला subtangent कड़ांगी, तो नु subtangent कड़ांगी, subnormal कड़ांगी, square कड़ांगी, अच्छा, फिर अगर तो हाँ एक्स वाइ दे विच आ रहे है, तो थो नु of the tangent to the curve, curve menu की दिखती हुई है, y is equal to x cube at the point of the ordinate, the point is, हुन देखो, बड़ा ही simple जाकाम है, यह दे विच की किया हुए है, the slope of the tangent, ठीक है, कहनदे जेकर मैं इस curve तो, इस curve तो, जड़ी tangent जा रही है, मैं उस दी की कड़ांगी है, slope कड़ांगी है, ठीक है, केड़े point दे उपर at the point is equal to the ordinate of the point, ठीक है, the point is, हुन जेड़ा हो point हो की है, ordinate point दे equal है, तो, दसो जी फिर हो point केड़ा होन बाल है, बड़ा ही clear है, बड़ी ही simple जी चीज है, आपने कुछ नहीं करना, आपनू गीवन की है, आपनू यह गीवन है, के जेड़ी तो हड़ी slope है, तो हड़ी ordinate दे ह पिछे question था, कुछ बाची नहीं जानदा, मेरी slope मेरी ordinate दे ही equal है, मेरी slope की है, 3x2, और मेरा ordinate की है, x3, समझ रहों मेने की किता है, मेने की किता है, y is equal to x3, तो, य दी जगा तो, य दी जगा तो, 3 आगी, अगर मेरी x2 value 3 आगी, हुने थे 2 value जानगे, एक x2 value 0 वी आओगी और एक x2 value 3 वी आओगी, ताहुन जेडे option दे विच, ताहानू नजर आ रहे है, कि मेरी कोल x2 value 0 ता किता है ही नी, पर मेरी कोल x2 value 3 एक जगा ते ही है, that is option B, ताहानू y2 value कड़न दी लोड़ी नी हैगी, तो, हड़े को लेथ हुई, तो, हानू answer मिल गया, that is option B, clear? चलो, next question कर दे है, question number 117, 117 इस question दे विच देखो, की दित्ता होया है, हाँ जी, इस question दे विच की दित्ता होया है, the points on the graph, लो जी, ए दे विच भी कुछ करन दी लोड़ी नी, चाहे तुसी अग्ये नहीं पढ़ना ना पढ़ो, the points on the graph, ओहु, point जेडे इस curve दे उपर हैगे अग्ये जान दी, load ही नहींगी, just points को satisfy करके देखो, कि केड़ा point satisfy हो रहा है, that is your answer, तो चलो, सबते पहला point ले ले लेने, आप तू टू, चेक कर दे है, कि है satisfy कर दा है, या, नहीं कर दा, that is 8-6, पहला point ता satisfy कर रहा है, हाना, तू टू, हुन इस question वे थे, stop कर दो, है, question by option व बहुत सारी जगा दे उपर था, हनू नहीं नजर आऊगा, और देखो, minus 2, minus 2, we satisfy करूगा, so, एक तरिक्के ना, कितने, किते, बहुत साल या, options था, हनू, हुजी है, मिल जानगी है, जरिया, मतलब, more than one option वाला question, हना, तो जोदो है, more than one option वाला question है, तो आपा इसनू कर दे ह आपने बेसिक दे तरिक्के ना, ठीक है, टाइम नहीं वेस्ट करना, क्योंकि आपा, आपने को लिखी है, एनल की है, पैलो, to the x-axis, at which the tangent is, पैलो, to the x-axis, जोदो अपने को पैलो, to the x-axis है, we know that, के डेरिवेटिव कर दो, ते हुनने, इकल तो 0, रखतो है, ये चीज अल्रे तो, वी सेटिस्फाइ का रहे हैं, पर आपने को लिखी है, आपने को लिखी है, जीदे विख 1 और –1, only d option है, जीदे विख कुछ नहीं है, बाक्की आपने चेक करना पहेंगे, हाना, आपका कुछ नहीं करांगे, हुन य दी वेल्यू का डेलांगे, इक मारी में, x दी वेल जुदो मैं, sorry, ओके तब फर करन दी लोडेनी से, एक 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 एविए वेल्यू माइनस वान आगे, एक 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 एविए वेल्यू माइनस वान आगे, तो, के ढ़ियो ऑप्चिन राइट है, option E, अगे चाहल दी आँ, question 1, 18 दे उपत, ओके, दे एंगल बिवीं दे कर्व्स इस दो कर्व्स हुन देते हैं हूं याने y is equal to 2 raise to power x and y is equal to 3 raise to power x कहने दोना देविच जड़ा एंगल है और अलफा है ता मैंनो दुसों के tan alpha किना हुएगा what is the value of tan alpha हुन एंगल आपनो सारे हैं पता है कि में फाइंड करीदा हुन देखांगे अपा ठीक है okay the angle between the curves is alpha the value of the tan alpha ठीक है ता पहला ता first derivative कर लाने है that is m1 कड़ लो 2 power x log 2 m2 कड़ लो 3 power x log 3 ठीक है हुन आपनो इथे करना है पहना है point of intersection point of intersection देखो दो कर्व जितिया हो याने दोनों आपके ब्राबर राख लाने है क्योंकि दोनों ही values ने ता अपने को point of intersection भी आ जूगा very clear 2 by 3 raised to power x that is equals to 1 मतलग कि यह x value 0 होगी क्यों क्यों क्योंकि आपके इसनों x power 0 भी लिख सकते हैं किसे दी power 0 होगे ता ही वाना आदा है यह मतलग x value 0 है अगर x value 0 है तो slope 1 की नहीं आगी log 2 अगर x value 0 है तो slope 2 की नहीं आगी log 3 ता बस दोनों slopes आगी हैं ते angle आपके फाइंड कार सकते हैं एंगल की होईगा 10 theta m1 माइनस m2 divided by 1 प्लस m1 m2 लिखी ही रहे तो 1 प्लस m1 m2 ठीक है तो इत्थी मेरे कुल किन आगे 10 slope 1 किन्नी सी, slope 2 किन्नी सी, divide by और 2 ना दी, multiply तक बड़ा ही clearly पता लाग रहे है कि option केडी सही है तो देखो इसनों आपके लिख सकते है 2 by 3 जा 3 by 2 हां देखो बड़ा ही clearly पता लाग रहे है that option A is the right answer ठीक है तो होने ते question रहे है मैं माइनस आनी फर्क पोगा नहीं है आपका more देविछ लेके चाल देयां तम माइनस मर्ज भी हो जाना है हां जी अगे चाल देयां question number 119 दे उपर इस question देविच की रिता हुआ है the fix point on the curve होने देविच भी ज्यादा कुछ करन दी लोड़नी है अपकाने ओवला fix point करने है जेड़ा की इस curve देव पर की करदा है like करदा है by option ए question बड़ी अरामनाल हो सकता है easily हो जुगा केड़ी option जेड़ी देविच सैटिस्फाइग का रही ह पॉइंट सैटिस्फाइग का रही है वही तो होड़ा answer है ठीक है clear है so check कर लेने यह option तो 3 2.2 चेक कर देया कि satisfy करदा है नहीं करदा 2 which is equals to 9 minus 12 plus 5 ता मेरे कोल किन आ गया minus 3 plus 5 पहला ही option सैटिस्फाइग कर गया अग्गे जान दी ज़रूरत ही नहीं है कि चलो जी अगला question question number 120 120 दे विच की है if the length of the sub tangent at any point to the curve होने दे विच मेंनो की दित्ता होया कैंदे अगर length है sub tangent दी proportional to upcisa then n, n दी value मनकोल की होगी बड़ा ही clear जा answer है दे विच कुछ करना ला है नी already आपा sub tangent subnormal दे बहुत सारे questions कार चुके हैं so it is very basic और it is very easy to understand कि अपने कोल n दी value कोई पर्डिकुलर नंबर ना हो कि non zero real number कुछ भी हो सकदा है ठीक है so that is next question question number one two one the point on the curve at which normal makes equal intercept होन इस केंदे ओही चीज आगी दुबारा ए मैंनी करवारी है तो हड़ा homework लेलू क्योंकि अपने ओह पॉइंट दसने है जेडा इस curve दी उपर लाई कर दे तो कुछ करन दी लोडनी equal intercept ABC कुछ करन दी लोडनी just options चको ते जेडा है दे विच प्रपली अंसर होएगा अगला question question number 122 हाँ जी इस question चिरिता होया है if the curves this and this are orthogonal to each other देखो केंदे जिकर ही दोनों ही slopes की कारियाने एक दूसरे नू 90 डिगरी दे उपर की कारियाने कारियाने तो दस्तों जी केड़ी equation जेडिया और प्रपली सही होएगी देखो बड़ा ही simple है बड़ा ही इसी है एदे विच आपने कोल दो कर्वस यतनी होई है ठीक है दोनों ही कीनिगिया और्थोगोनल नहीं था और्थोगोनल दी कंडिशन लेलाने की कंडिशन हों दी है 1 by A minus 1 by A1 that is equals to 1 by B minus 1 by B1 यहीं कंडिशन हों दी है जो आपने दास दी है कि दो कर्वस आपसे विच की हो और्थोगोनल हों A की है X दो कोफिशेंट ठीक है ता मतलब मेर्कुल किनना आ गया 1 by 1 minus A1 की है A1 की है एदा कोफिशेंट ता मतलब मेर्कुल किनना आ गया 1 by Q that is equals to 1 by P and 1 by 1 ता वासे इसनों स्वालाफ करो आंसर रेडी है 1 by P P plus 1 by Q that is equals to 2 के डी option आ जान दी है option D चीक है और यह अच्छी खासी है जो काफी जगाते यूस हुन दी है इसनों as a prick as a note अपना clear रखो हां जी अगला question है गा question number 123 हां जी इस question दांसर दूस्तों की होईगा question number 123 the slope of the normal which is parallel to the line is not is the slope कड़नी है जो कि इस दे की होएगी पैलर होएगे कुछ करन्दी लोड़नी है इस लोड़नी है इस लोप कड़ना होंगे time waste करोंगे ठीक है नहीं के इस लोड़नी है जो दो हो ए दे लाइन दे पैलर है पैलर मतलब की हो गया कि दौन्नों स्लोप सापसे विछ की हों गया इककल होंगे जो एरे इस लोड़नी है माइनस coefficient of x divided by coefficient of y यही हुंद है ना इसलाओ फ़ नॉर्मल हां ताहन क्योंकि है जड़ी लाइन है वो मेलकोल की यह पैलर है तो बड़ा ही क्लियरली मेलको लही अंसर आ जुका that is minus 1 by 14 ठीक है अगला चाल दिया है अगला की है question number 124 हां जी the subtangent at x is equals to pi by 2 on the curve हुन सब्टेंजेंट की में काड़ दे हुन ने आपा हुआ what is the formula for the subtangent y divided by derivative यही हुन दे subtangent काड़ना method ठीक है y divided by derivative हुन पहला था y काड लेन्या y की है pi by 2 sin pi by 2 ता किन्नी आगी y दी value pi by 2 clear है ता y दी value पताल आगी हां जी हुन आपा गाल काल लेन्या first order derivative देता है derivative किन्न आएगा मेरकोल y is equal to x sin x so derivative is equal to first as it is second derivative and second as it is first derivative solve ना करो सिद्धा इस्दे वेच की कार दो value put कार दो ठीक है so a मेरकोल value की है 0 plus 1 ता मेरकोल जरी दूसरी मेरकोल derivative आगया हो किन्न आया 1 ता कुछ नहीं है y दी value किन्नी सी pi by 2 divided by derivative derivative किन्न आया 1 ता मेरा answer भी किन्न आ गया pi by 2 तो खासी ना बस आपनू पता होना चाहिंदे कि सब टेंजेंट निकल दी की में है ठीक है so this is the question number 125 हां जी इदे विच कि दिता हुया है a straight line parallel to the line a straight line जो कि इस दे पहलर है is also a tangent on the curve नाल नाल हो इस दे की है tangent on the curve भी है the point of contact कुछ करन दी लोड है नहीं कुछ करन दी जुरूरत नहीं है by option point satisfy करो क्योंकि जड़ी टेंजेंट है और curve नो टच करके जाएगी ता हुझ जड़ा point है okay होएगा curve दे उपर भी satisfy करूगा तो देख लेने हां केड़ा point satisfy कर दे कर दे कर्व की दित्ती हुई है कर्व की दित्ती हुई है sorry y2 is equal to 4x plus 5 हाना ता पहला पहली option चक लेने है 2 & 1 ता 1 is equal to तो एता बड़ा ही clearly नजर आ रहे है भी satisfy नहीं करदा इंतर करो क्रोस दूसरे हैगा minus 1 & 1 so that is 1 & minus 1 चलो जी यह satisfy कर गया यह मेरा right answer है कुछ करंदी अग्के जरूरत नहीं हैगी ठीक है यह सिगा 125 question question no.126 हां जी question no.126 is question दा आंसर दसू जी the slope of the tangent to the curve at low यह कोई करे नाला question है देखनों दाना लगदे भी पता ही नहीं की देता होया बर तुरूरत है कुछ भी नहीं derivative करो point put करो answer थोड़े सामने है क्योंकि आप आई देविच की कड़नी है slow up कड़नी है तो बहुत सोखा question है तो उसी खुद बहुत बढ़ी अराम नाल कार सकते हूं करी हो जरूर ठीक है अगे देखो जी question no.127 इस question दा आंसर दोसों की होएगा the normal to the curve हुने देविच देखो की दिता हुए है the normal to the curve at this point ठीक है ता हो कहने के देविच होएगी first quadrate 9 में to the curve again and बाक्ती साहीं options यतनी हो यहने second quadrate 3rd जा 4th ठीक है सो पहला पहला पहली काड़ लेने हैं देखो 2xy-3y2 is equal to 0 पहला पहला पहली slope काड़ देयां derivative कार देयां 2x2 first as it is second derivative and second as it is first derivative 6y dy over dx अपने derivative value कर नहीं है केड़े point देऊ पर one one point देऊ पर point नहीं है थी put कर दो जारा लेंधी ना लगके जाये करो ठीक है so 2 dy over dx and 2-6 dy over dx which is equals to 0 तैथो dy over dx ते जड़ी मेरी value है ओ किन्नी आ जान दी है देखो 4 which is equals to minus 4 ता 4 कुल मिलाके मेरी कोल जड़ा derivative है ओ वान आ गया हुन जदो मेरी को slope किन्हीं आ गी वान आ गी बट मेने की कड़नी है नॉर्मल कड़नी है ता नॉर्मल दे की होईगी minus 1 होईगी no doubt माइनस 1 मेरी कोल की आगी दी slope आगी हुन देखो उस तो बाद की करने है उस तो बाद आपनू की पुछया होया है के है कित्थे मेट कर दी है जड़ी नॉर्मल है वह इनना चारां दे विच्चो कित्थे अगर आप गाल करिए कर्व नू दुबारा मीट कर दी है ता दोस्तों फिर केड़ा option आ जाना है पहला तो क्योंकि अपने कोल slope किन्हीं आई है वान आई है तो आपनू की कड़ना पहना पॉइंट दित्ता होया है नॉर्मल दी एक्वेशन कड़न ही पहनी है तो y-y1 is equal to slope x-x वानता है एक question देविच आपनू करना पहना है point of intersection कड़ना पहना है curve दित्ती हुई या तो हानू curve दित्ती हुई है ठीक है जी आ तो हानू line equation दित्ती हुई है ठीक है और इत्थे तो हानू की कड़ना पहना है intersection point कड़ना पहना है intersection point कड़के तो हानू जड़ा point आउगा वो पॉइंट चेक करना पहना है कि केड़े कोड़ेट दे विच लाई कर दा ते योगी थोड़ा आंसर होगा ठीक है थोड़ा जला इंथी जाओगा बट चलो कर लेने है एक्स स्क्यूर उस्तो बाद है मेरेकोल 2XY हांची सो 2X एथे मैं वाई दी वैल्यू काड़ी के दा होल स्क्यार इस इकल स्टो जीरो एक्स स्क्यार प्लस 4X माइनस 2X स्क्यार माइनस एन वी आपा खोल के काफी लंबा जाओगा है था लेन्थ ही जा रहे है ओके A स्क्यार करांगे ता मैरेकोल 20 ली किना आजेगा माइनस 12 बी स्क्यार करांगे सो 3X स्क्यार माइनस 3X स्क्यार और 2AB करांगे ता 12 X is equal to 0 ता एक्वेशन केरी बानगे मैरेकोल प्लस 16 X माइनस 12 is equal to 0 4, निकल के cancel हो रहे है एक्स स्क्यार माइनस 4X प्लस 3 is equal to 0 बड़ा ही क्लियरली फैक्टर बानजानगे दिखी रहा होता ठीक है जी ता मैरेकोल एक्स दी यान दो वैल्यूज आ गिया एक एगी 1 एक एगी 3 उन्हें एक्स दी वैल्यू पुट करके किन्हीं आ रही है 3 माइनस 1 माइनस 1 आ जेगी ता दो पॉइंट्स आगे मेरे को ठीक है तो दो पॉइंट्स दे वैच बड़ा ही क्लियरली पतला लग रहे है कि जड़ा एवला पॉइंट हो मैं कोल कित्छे लाय का रहे को कि देखो दूबारा मीट करन दिगाल किती है कि द हां जी इस कोश्चन ना अंसर दोस्थो लेट वाई एंड वाई बी टू कर्व दे अंगल बिविन दे टेंजेंट तो दे कर्व ओही आ गया कि एंगल आपने दसना है किन्ना होगा दोना दे विच किन्ना अंगल बाने रहे हैं और क्लिरली डेरिवेटिव करके स्लोप करके आपन करना पहने है ठीक है चलो जी सो पहला मैनू की देता हुए है य इकल टू ए पावर एक्स स्कूर डेरिवेटिव इन तो से स्किप भी कर सकते हैं इन लाइन थी कोश्चन नहीं आंदा बट यू कन आँस स्किप दिस बाक्की एं पने कोल 128 है ठीक है हां जी इस कोश्चन द आंसर देख रहे हैं किया हुगा फंक्शन दिता हुए है ठीक है द टेंजेंट रॉन टू दू द कर अट अट अनी पॉइंट विल लाइब अब द कर लाइब बिलो द कर नथिंग कान बी सेट पालर टू दू दू फिक्स साइड फंक्शन में मुद्धा होा है जी मैंस और सर्ण मेंस सहली को दूडा हुगा और मेरी एसडी पॉरष कोड़ेट द बीच कोस द सीगन दोनों ही पॉपीटिव सुन देन?」 और पूरी पूरी वेल्यू है और first quarter दे विछ बड़ा ही clear है कि थोड़ कोल derivative जाता greater than 0 होएगा जा equal to 0 होएगा तो चलो हुँ second order derivative कड़ लेने है second order derivative मिल्कुल किन आएगा minus sin x minus 2 second x से second x तरगे करांगे second x 10 x और यह value मिल्कुल की आ रही है negative आ रही है मतलब मेरा second order derivative की हो रही है less than 0 जा रही है सारा तो सारा negative आ रही है अगर less than 0 है मतलब है तो हड़ा decreasing function है केड़ा function decreasing है fx बाला function decreasing है तो बड़ा ही clear है कि तो हड़ा function निच्चे वालनू जाएगा अगर यह function निच्चे वालनू जाओगा ता तो हड़ा को जरी यह tangent होएगी और अब अब द कर्व होएगी क्योंकि कर्व निच्चे वालनू जा रही है तो tangent की होएगी अब द कर्व होएगी तो which option is right here A option ठीक है अगे चाल देहां question number 129 दे उपर हां जी इस question दा अंसर दस्तो की होएगा the line is a normal to the curve then same question आप अल्रेडी का चुके है एक question repeated है एक question अल्रेडी होया होया है done question ठीक है जी हाल जी so this is 129 इस question दे विच कहने दो कर्व जित्तिया हो याने इह दोनों कर्व आपस दे विच की दे उपर काट का रही है याने केड़ अंगल बना रही है ने a b c d तो देखो जिमें की में था हुन क्या होया है कि अगर 90 डिगरी जा राइट अंगल थोड़ी option दे विच अवेलेबल है गया तो most probably यह कोशिश कर रहा करो कि slopes दी multiply अपा माइनस वान दे इक्वल लेके यह तो most probably यही अपने को जड़ा हमेशा solution है ओ हुंद है तो देखो पहली कर्व की दित्ती हुई है एक्स क्यूब माइनस थ्री एक्स वाइ स्क्यूर प्लस टू इस इक्वल टू जीरो यह थो आप यू कन चेक इट ठीक है 110 परसेंट दोना स्लोप सी मल्टिप्लाई माइनस वान दे इक्वल आउगी तो थोड़ा आंसर भी की होगा डी इस यह होंब कोश्चिन और आम नल तो सिस्टी स्लोप कार्ड की कर सकते हों क्यों कुछ भी दिविच मुश्किल है नी ठीक है इस लौस्ट प्रफ टोड़ेस व्यूक्त नमबर वान थर्टी और इस कोश्ट दे विच आपानों की रिद्ता हुया है नॉर्मल टू द कर्फ कहने एक कर्व दित्ती हुए मैनु इस कर्व दर मनने की करना है नॉर्मल फाइं करना है at the point where the curve होने थे की दिता होया कि at the point जिस point दे उपर जड़ी curve याओ की कारिया y-axis तो pass का रही है मतलब intersect the y-axis y-axis तो intersect का रही है तो दसो जी केड़े point दे विच्चो हो की कारी होगी पास कार रही होएगी तो कुछ नहीं है आप इस दे विच्च की कड़ांगे पहला आप वाइदी value कड़ांगे उस दा derivative करांगे ठीक है और तुसी इस question नों कर सकते हो skip क्योंकि इनने length या देखो आगगे जड़े question ने इस सारे over length है ना चो कुछ भी करन दी जुरूरत नहीं ह असदा होया या नहीं होया और ना लेटर कोश्चिंज भी नहीं हो देविच ठीक है चलो ता इत्थे तो हड़ा टॉपिक 3 कंप्रीट हूंद है उम्मीदत होनों क्लास पसंद आई होगी ते लाइक शियर सब्सक्राइब ज़रूर कर दियूजी थैंक्स पूर वॉच्चिं झाल झाल जो तो हॉच्चिं।